Makhana या फॉक्स नट्स का खीर अक्सर लोग नवरात्रि या किसी और फास्टिंग के टाइम पे खाते हैं, लेकिन आज मैं जो रेसिपी लेकर आई हूँ इसको आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Megha and welcome back to Crazy for Health. और आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ makhana और गुड़ की खीर बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। तो आइए देखते हैं इसको कैसे बनाया जाता है। तो सबसे पहले एक कढ़ाई ले लेंगे और उसमें हम डालेंगे घी। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच घी लिया है और इसमें हम डालेंगे makhana यानी फॉक्स नट्स। दो चम्मच घी में मैं दो कप फॉक्स नट्स को रोस्ट कर लूँगी। तो इसको हम अच्छे से भून लेंगे कम से कम सात से आठ मिनट के लिए, जब तक कि ये क्रिस्पी नहीं हो जाता। फ्लेम को बिल्कुल लो टू मीडियम में रखना है, वरना makhana जल जाएगा और क्रिस्पी नहीं होगा। तो लो टू मीडियम फ्लेम में तब तक रोस्ट करिए जब तक कि इसका हल्का कलर चेंज नहीं हो जाता और जब तक कि ये इस तरीके से क्रिस्पी नहीं हो जाता। तो जब ये क्रिस्पी हो जाएगा तो अच्छे से ये ब्रेक होने लगेगा, यानी कि ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है। इसको हम साइड में निकाल लेंगे और अब उसी कढ़ाई में हम और थोड़ा सा घी ले लेंगे और इसमें ऐड करेंगे कुछ स्लाइस किए हुए काजू और बादाम। तो इसको मैंने टुकड़ों में काट लिया है और इसको हम अब रोस्ट कर लेंगे अच्छे से। मैंने यहाँ पे किशमिश भी लिया है जिसको मैं बाद में ऐड करूँगी। तो इसको भी मीडियम फ्लेम में हम रोस्ट कर लेंगे जब तक कि ये अच्छे से ब्राउन नहीं हो जाते। इसको जलाना नहीं है, बस इतना रोस्ट करना है कि नट्स क्रिस्पी हो जाए। और जब ये ऑलमोस्ट रोस्ट हो जाएंगे तो इसमें हम अपने रेज़न्स को भी ऐड कर देंगे। रेज़न्स हम बाद में इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि वो बहुत जल्दी कुक हो जाता है और अगर उसको पहले ऐड कर देंगे तो वो जल सकता है। तो कुछ ही सेकंड्स में जो रेज़न्स है अच्छे से फूल गए हैं और अच्छे से पक चुके हैं। तो इन रोस्टेड नट्स को भी हम साइड में रख लेंगे। अब एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे, उसमें हम डालेंगे कुछ काजू, इलायची, ये छोटी वाली हरी इलायची मैं ले रही हूँ, और जो मखाने हमने रोस्ट किए हैं उसमें से वन फोर्थ makhana हम डाल के क्रश कर लेंगे। तो सारा makhana नहीं क्रश करना है, बिल्कुल वन फोर्थ क्रश करना है। और यहाँ मैंने ले लिया है केसर, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डालें वरना आप नहीं डालें। इससे इसका कलर और फ्लेवर दोनों बहुत इन्हांस हो जाता है। और अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से पीस लेंगे। तो ये देखिए हमारा कैशू नट्स और makhana का पाउडर बिल्कुल रेडी है। इसको हम साइड में रख लेंगे और एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम डालेंगे दूध। मैंने यहाँ पे फुल फैट मिल्क लिया है। अगर आप फुल फैट मिल्क नहीं ले रहे हैं तो आप दूध को पहले थोड़ा रिड्यूस कर लीजिए, उसके बाद इसको यूज़ करिए। इससे खीर जो है बहुत जल्दी पक भी जाएगा और बहुत जल्दी थिक हो जाएगा। तो दूध को हम एक अच्छा बॉयल आने देंगे और जब ये बॉयल हो जाएगा तो इसमें हम मखाने डाल देंगे और जो पाउडर हमने बनाया था makhana और कैशूज़ का वो भी डाल देंगे।
ये पाउडर बनाने से एक फ़ायदा ये होता है कि जो खीर है वो बहुत जल्दी थिक हो जाता है और दूसरा फ़ायदा ये है कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, क्योंकि इसमें हमने कैशूज़ ऐड किए हैं पाउडर करके, तो बहुत ही अच्छा क्रीमीनेस लाता है ये खीर में और इसका टेस्ट भी बहुत एनहांस हो जाता है। तो आप कुछ मखानों को इस तरीके से क्रश ज़रूर करके डालें, इससे आपका खीर बहुत ही टेस्टी बनेगा। इसको हम लगभग दस से बारह मिनट के लिए सिमर होने देंगे और अपने नट्स को भी ऐड कर देंगे। और रोस्ट किए हुए नट्स को ऐड करने के बाद इसको हम सात से आठ मिनट तक पका लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे जैगरी का पाउडर। तो जैगरी का पाउडर आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपके पास पाउडर ना हो तो आप नॉर्मल गुड़ को भी छोटे टुकड़ों में काट के ऐड कर सकते हैं। और गुड़ को ऐड करने के बाद इसको हम ज़्यादा कुक नहीं करेंगे, वरना दूध फट सकता है। तो गुड़ ऐड करने के बाद इसको अच्छे से चला लेंगे और within thirty seconds to forty seconds हम इसको उतार लेंगे फ्लेम से, ताकि हमारा दूध फट ना जाए। तो देखिए जो खीर है वो बहुत अच्छे से थिक भी हो चुका है। ये ठंडा होने के बाद और थिक हो जाएगा। तो रेडी है हमारा खीर। इसको ठंडा ठंडा सर्व कीजिए। अभी फ़िलहाल ये हल्का ठंडा नहीं है, लेकिन जब ये ठंडा हो जाएगा तो बहुत थिक और क्रीमी हो जाएगा। तो इस नवरात्रि में या किसी भी फास्टिंग के टाइम पे या किसी भी ओकेजन में बनाइए ये टेस्टी एंड हेल्दी मखाना का खीर और अपने फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आप ऐसे और रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल Krazzy For Health को SUBSCRIBE कर लीजिए और बगल दिए हुए बेल नोटिफिकेशन को दबाना ना भूलिए, जिससे आप हमारे फ्यूचर के वीडियो से अपडेटेड रहेंगे। मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.
अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए। और ऐसे ही और रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल Krazzy For Health को SUBSCRIBE कर लीजिए और बगल दिए हुए बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, ताकि आप हमारे फ्यूचर के वीडियो से अपडेटेड रहेंगे। मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.